नमस्कार व्यूअर्स, आपका स्वागत है radio dwarka में। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग Artemis Hospital गुरुग्राम के साथ मिलकर एक अवेयरनेस सीरीज कर रहे हैं हार्ट के ऊपर, जिसका नाम है हार्ट टू हार्ट। और इसी सीरीज के दौरान मेरे साथ हैं doctor Anurag Passi. Doctor Passi consultant हैं कार्डियोलॉजी Artemis Hospital में। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद जी, धन्यवाद
डॉक्टर साहब, हार्ट जो है, जिसका जिक्र बहुत बार आता है, शायरों से लेकर सभी लोग जिक्र करते हैं, अपने दिल का किस तरह से सेहत के लिहाज से ध्यान रखना चाहिए?
जी। हार्ट डिजीजेस जो है वो इंडिया में one of India has become the epicentre for cardiac diseases. तो इंडिया में हार्ट डिजीज़ का जो प्रिवलेंस है वो बहुत ज़्यादा है। तो बेसिकली हार्ट डिजीज़ जो सबसे कॉमन हमारे देश में है वो है कोरोनरी आर्टरी डिजीज़। तो इसके लिए कुछ रिस्क फैक्टर्स होते हैं, अगर हम उनका ख्याल रखें तो इससे हम हार्ट की डिजीज़ से बच सकते हैं। कुछ रिस्क फैक्टर होते हैं मॉडिफाइबल, कुछ होते हैं non modifiable. Non modifiable risk factors होते हैं जैसे मेल जेंडर हो गया, इंक्रीजिंग एज हो गई, या कोई रेस हो गई, जैसे साउथ ईस्ट एशियंस और African Americans are more susceptible to coronary artery disease as compare to Europeans and Native Americans. तो इन सब चीज़ों के लिए नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स के लिए हम कुछ नहीं कर सकते, पर जो मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स हैं उनके लिए हम कुछ कर सकते हैं, जैसे कि diabetes, hypertension, physical inactivity, cigarette smoking, obesity, cholesterol. ये जो 6 चीज़ें हैं इन पे हम वर्क कर सकते हैं और हम हार्ट डिजीज़ होने से प्रिवेंट कर सकते हैं। जैसे कि अगर कोई सिगरेट स्मोकिंग करता है, सिगरेट स्मोकिंग मैंने जो अपनी प्रैक्टिस में देखा है कि अगर ये 4 risk factor diabetes, hypertension, smoking और family history of coronary artery disease, ये 4 सबसे कॉमन और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं। तो अगर हम जो मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स हैं, जैसे अगर हम स्मोकिंग कर रहे हैं, स्मोकिंग बंद कर दें, हम अपना नियमित रूप से चेकअप कराएं कि blood sugar, blood pressure, cholesterol, अगर ये सब कंट्रोल करके रखें तो हार्ट डिजीज़ से बचा जा सकता है। फिजिकल इनएक्टिविटी, अगर एटलीस्ट 45 मिनट्स की brisk walk is good enough to prevent from cardiac disease. अगर हम एक्टिव रहें, ओवरवेट हैं, अपना वेट रेगुलरली कराते रहें, अपना BMI regularly कराते रहें, हम अपने वेट को चेक में रखें, बाकी सारे रिस्क फैक्टर्स को प्रिवेंट करें तो हम हार्ट डिजीज़ से बच सकते हैं।
अच्छा सर, बहुत आपने कम शब्दों में बहुत कुछ बताया। मैं आपसे एक सवाल और पूछना चाहूँगा, क्या किसी भी आदमी को अपना या किसी भी जो शख्स है उसको अपना प्रिवेंटिव हेल्थ केयर चेकअप कुछ होता है या हार्ट का चेकअप हर साल कराना चाहिए क्या?
बिल्कुल कराना चाहिए, बिल्कुल कराना चाहिए। आफ्टर अ सर्टन एज तो आपको बिल्कुल ही कराना चाहिए। और दूसरी चीज़, जिन लोगों को कुछ कुछ सिम्टम्स हैं, जैसे you have to be careful about these symptoms, कि अगर किसी को छाती में दर्द होता है, कई लोगों को सांस लेने में दिक्कत होती है, स्पेशली चलने पर, किसी को पाल्पिटेशन लगता है, धड़कन महसूस होने लगती है, उन लोगों को अपना चेकअप कराना चाहिए। उन लोगों को अपना शुगर, बीपी, हार्ट का चेकअप कराना चाहिए जिनके पेरेंट्स को शुगर, ब्लड प्रेशर और हार्ट डिजीज़ जैसी बीमारियां, किसी के भी पेरेंट को या सिबलिंग्स को 60 साल से पहले हार्ट की दिक्कत है तो उनको हार्ट डिजीज़ होने का रिस्क है। किसी के भी पेरेंट्स अगर दोनों मदर फादर दोनों डायबिटिक हैं तो there is a 50% likelihood के that person will become diabetic eventually. तो जो history of diabetes, hypertension, family history of diabetes, hypertension, इन लोगों को अपना नियमित रूप से चेकअप कराना चाहिए एटलीस्ट साल में एक बार।
आपने बोला एक सर्टेन एज, कुछ एज बताना चाहेंगे किस एज के बाद आदमी को?
30 इयर्स के बाद once in a while checkup कराना चाहिए।
अच्छा,
और जिन लोगों के पेरेंट्स डायबिटिक हैं, हाइपरटेंसिव हैं, उनको एक बार अपना डायबिटीज़, हाइपरटेंशन का जांच जरूर कराना चाहिए।
thank you doctor, thanks a lot, आपने बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी। सो व्यूअर्स, आपने सुना डॉक्टर पासी ने बोला कि एक सर्टेन एज के बाद हमें अपना प्रिवेंटिव हेल्थ केयर चेकअप साल में एक बार कराना चाहिए। उससे एटलीस्ट कोई भी अगर चीज़ होने वाली है तो इनिशियल स्टेज पे ही आप पकड़ सकते हैं और उसका ट्रीटमेंट शायद थोड़ा आसानी से हो सकता है। डॉक्टर साहब, एक बार आपका और बहुत बहुत धन्यवाद। अब आपसे विदा लेते हैं। सो व्यूअर्स, बने रहें इस सीरीज में, सुनते रहें अवेयरनेस के लिए हार्ट टू हार्ट। अब आपसे विदा लेता हूँ, सुनते रहें radio dwarka.